नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Infinix Hot ten versus Oppo A fifteen का फुल डेप्थ comparison करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दूसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फ़ोन के डायमेंशन की। दोनों फ़ोन की लेंथ की बात करें तो Infinix Hot ten में छह पॉइंट सात चार इंच जबकि Oppo A fifteen में छह पॉइंट चार छह इंच की लेंथ मिलती है, जो कि Infinix Hot ten से कम है। विड्थ की बात करें तो Infinix Hot ten में तीन पॉइंट ज़ीरो छह इंच जबकि Oppo A fifteen में दो पॉइंट नौ सात इंच की विड्थ मिलती है, जो कि Infinix Hot ten से कम है। बात करें थिकनेस की तो Infinix Hot ten में ज़ीरो पॉइंट तीन पाँच इंच जबकि Oppo A fifteen में ज़ीरो पॉइंट तीन एक इंच की थिकनेस मिलती है। अब बात करते हैं वेट की तो Infinix Hot ten में दो सौ चार ग्राम्स जबकि Oppo A fifteen में एक सौ पचहत्तर ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है। तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेयर करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम ही I P S L C D की डिस्प्ले मिलती है। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम ही Infinix Hot ten में बीस दशमलव पाँच रेशियो नौ जबकि Oppo A fifteen में बीस रेशियो नौ मिलता है। डिस्प्ले साइज़ की बात करें तो Infinix Hot ten में छह पॉइंट सात आठ इंचेस जबकि Oppo A fifteen में छह पॉइंट पाँच दो इंचेस मिलती है। Display resolution Infinix Hot ten में seven hundred twenty by sixteen forty और Oppo A fifteen में seven hundred twenty by sixteen hundred मिलता है। Screen to body ratio Infinix Hot ten में बयासी दशमलव तीन चार प्रतिशत जबकि Oppo A fifteen में तिरासी प्रतिशत मिलता है। बात करें P P I density की तो Infinix Hot ten में दो सौ चौंसठ पिक्सेल प्रति इंच जबकि Oppo A fifteen में दो सौ उनहत्तर पिक्सेल प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानी विशेषताएं की, जो कि mobile फ़ोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें मेन कैमरा की तो Infinix Hot ten में तीन कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा, डेप्थ कैमरा और आखिर में मैक्रो कैमरा देखने को मिलता है। और Oppo A fifteen की बात करें तो इसमें भी हमें तीन कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि wide angle primary camera, depth camera और आखिर में मैक्रो कैमरा देखने को मिलता है। बात करें वीडियो कैमरा की तो Infinix Hot ten में आठ डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं और Oppo A fifteen की बात करें तो उसमें सात डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं। अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो Infinix Hot ten में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि चार डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं और Oppo A fifteen में भी सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें तीन डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं।
आइए अब बात करते हैं हार्डवेयर के बारे में, जिसमें हम C P U, G P U, RAM की इंफॉर्मेशन देखते हैं। हार्डवेयर में सबसे पहले सी पी यू, जो कि स्पीड के हिसाब से देखा जाए तो फ़ोन में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, उसकी डिटेल्स देखते हैं। जी पी यू की बात करें तो Infinix Hot ten में माली जी फिफ्टी टू जबकि Oppo A fifteen में पावर जी ई आठ तीन दो शून्य मिलता है। चिपसेट की बात करें तो Infinix Hot ten में MediaTek Helio G seventy और Oppo A fifteen में MediaTek Helio P thirty five मिलता है। बात करें रैम की तो Infinix Hot ten में दो वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें चार गीगाबाइट छह गीगाबाइट की रैम मिलती है, जबकि Oppo A fifteen में एक ही वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें दो गीगाबाइट रैम मिल जाती है। बात करें इंटरनल मेमोरी, जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं, वो Infinix Hot ten में दो वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें चौंसठ गीगाबाइट एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट की स्टोरेज मिलती है, जबकि Oppo A fifteen में एक ही वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें बत्तीस गीगाबाइट स्टोरेज मिल जाती है। एक्सपैंडेबल मेमोरी दोनों फ़ोन में अप टू दो सौ छप्पन गीगाबाइट्स है। ऑपरेटिंग सिस्टम दोनों फ़ोन में एंड्रॉयड we ten Q देखने को मिलती है। बैटरी Infinix Hot ten में पाँच हज़ार दो सौ एम ए एच जबकि Oppo A fifteen में चार हज़ार दो सौ तीस एम ए एच देखने को मिलती है। आइए अब मेन फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो Infinix Hot ten में चार कलर्स जबकि Oppo A fifteen में तीन कलर्स ऑप्शन मिलते हैं। सब इन्फॉर्मेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो Infinix Hot ten में दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जिसमें कि चार गीगाबाइट रैम चौंसठ गीगाबाइट स्टोरेज के साथ नौ हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपीस, छः गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीस में मिलता है। और बात करें Oppo A fifteen की तो उसमें एक ही वेरिएंट मिलता है, जो कि दो गीगाबाइट रैम बत्तीस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ नौ हज़ार पाँच सौ नब्बे रुपीस में मिलता है। फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में दोनों फ़ोन सेम ही है। मेन कैमरा में Infinix Hot ten आगे है। फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है। परफॉर्मेंस में Infinix Hot ten आगे है। दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फ़ोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Oppo A fifty three twenty twenty है, जो कि बारह हज़ार एक सौ अस्सी रुपये में मिलता है। दूसरा Oppo A sixteen है, जो कि तेरह हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये में मिलता है। तीसरा Realme Narzo fifty A है, जो कि ग्यारह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये में मिलता है। और लास्ट कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Realme C eleven twenty twenty one है, जो कि आठ हज़ार सात सौ निन्यानवे रुपीज़ में मिलता है। और ये सारे फ़ोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलना।